Hi this is Vijaya and welcome to Vijaya recipes हमारी एक नेबर है पूजा जी, वो खाना बहुत अच्छा बनाती है। एक बार उन्होंने ऐसे ही कुछ राइस की रेसिपी हमें दिए थे और वो मेरे बेटे को बहुत पसंद आया। और वो हमेशा ये कहता है कि ये रेसिपी आप यूट्यूब चैनल पे उसे अपलोड करना। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है। चलिए बनाते हैं हम आज ग्रीन पीस पुलाव जो हमने हमारे नेबर पूजा जी से सीखी है। अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक और शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। हमने ये दो कप बासमती राइस लिया है। इसे हम दो तीन बार अच्छी तरह से धो लेंगे। हमने चावल को दो तीन बार अच्छी तरह से धो लिया है। इसमें हम पानी डालेंगे और इसे 20 मिनट तक पानी में सोक करके रखेंगे। जब तक ये चावल सोक होता है, हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स से पुलाव बनाना शुरू करते हैं। हमने गैस ऑन कर लिया है। पैन में डालेंगे दो टेबलस्पून घी, दो टेबलस्पून ऑयल। तेल और घी गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून हींग, आठ से दस काली मिर्च, आठ से दस लौंग, आठ से दस इलायची। आप बड़ी इलायची भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आज छोटी इलायची डाल रही हूँ। दो दालचीनी, दो तेज़पत्ता, चार से पाँच हरी मिर्च हमने बड़े टुकड़ों में काट लिया है। इसमें डालेंगे हम ये दो बड़े प्याज से हमने पतले स्लाइसेस में काट लिया है। दो ड्राई रेड चिलीज हमने इसे दो पीसेस में कट कर लिया है। एक कप ग्रीन पीस हरे मटर। प्याज और हरे मटर को हम दो तीन मिनट तक अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। इसमें डालेंगे आठ से दस काजू, ये ऑप्शनल है। बीस मिनट हो गए हैं, हमारा राइस अच्छी तरह से सोख हो गया है। हम ये पानी हटा देंगे। इसमें डालेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार। राइस को भी हम दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, हमने चावल को भी अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। हमने दो कप राइस लिया है तो हम चार कप पानी डालेंगे।
नमक कम लग रहा है, इसमें हम हाफ़ टी स्पून नमक और डालेंगे। पैन को हम कवर कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम में कुक करेंगे। पुलाव में से ये पानी पूरा ड्राई हो गया है और ये राइस अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे ये बारीक कटा हरा धनिया। हमारा ये ग्रीन पीस पुलाव या मटर पुलाव तैयार है। गैस ऑफ़ कर देते हैं और इसे बाउल में सर्व कर लेंगे। हमारा ये ग्रीन पीस पुलाव या मटर पुलाव तैयार है। हमने इसे सर्व किया है बूंदी रायते के साथ।